Jay hind dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी ठीक होंगे। दोस्तों, आपको पता होगा कि मेरा जो आज का video है वो कि basic Indian air defence system के ऊपर, यानी कि हमारा जो देश है वो कौन-कौन से Air Defence System यूज़ करते आ रहे हैं। इसमें काफ़ी Air Defence System बहुत पुराने भी हो चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट भी आए हैं, यानी कि अभी उनको इंडक्ट नहीं किया गया है। आज का video इसी पे बेस है, तो video को लंबा नहीं करते हैं, video शुरू करते हैं। मैंने नंबर पर रखा है बराक एट, यानी कि एम आर एस ए एम, यानी कि medium range surface to air missile. इसको इंडिया और इजराइल ने मिलकर बनाया है। ये एक लॉन्ग रेंज मिसाइल सिस्टम है। इसका जो यूज़ है वो हमारी इंडियन नेवी और इंडियन आर्मी दोनों करती हैं। इसकी जो स्पीड है, यानी कि इसकी जो रफ्तार है वो 2470 किलोमीटर प्रति घंटा है। ये एक 0.5 से लेके 110 किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। हम नंबर टू पर बात करते हैं, यानी स्पाइडर। ये एक short and medium range to air defence system है। <clears throat> इसको इजराइल ने बनाया है। इसकी जो स्पीड है वो 4940 किलोमीटर प्रति घंटा है। ये 15 किलोमीटर से लेके 50 किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। वहीं नंबर थ्री की बात करते हैं, यानी कि आकाश मिसाइल, यानी कि surface to air missile system है। इसको इंडिया के डी आर डी ओ ने बनाया है। इसका यूज़ हमारी इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स दोनों करती हैं। आकाश मिसाइल की जो स्पीड है वो 3000 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसकी जो रेंज है वो 40 किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकती है। आकाश मिसाइल के काफ़ी लेटेस्ट सिस्टम यानी अपग्रेड किया गया है, उसकी रेंज यानी कि 110 से 120 किलोमीटर तक की की जा रही है। अब हम नंबर फोर की बात करते हैं। नंबर फोर में रखा है टू के वन ट्वेल्व क्यूब, यानी कि इसको रशिया ने बनाया है। ये एक medium range surface air missile system है और ये एक ट्रैक व्हीकल पर लगा है। इसकी रेंज 25 किलोमीटर तक के है अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए। अब हम नंबर फाइव पे बात करते हैं एस वन ट्वेंटी फाइव पिचोरा, यानी कि इसको भी रशिया ने बनाया है। ये एक short range surface air missile system है। इसकी जो रेंज है 3 किलोमीटर से लेके 35 किलोमीटर तक के है। इसको इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े में यूज़ करती है, यानी कि अपने एयर बेस को सेव करने के लिए। नंबर सिक्स पे मैंने रखा है एस टू हंड्रेड, इसको रशिया ने बनाया है। ये एक लॉन्ग रेंज मिसाइल सिस्टम है। इसकी स्पीड 9880 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये एक 150 किलोमीटर से लेके 300 किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। अब हम बात करते हैं नंबर सेवन की। नंबर फाइव सेवन में मैंने रखा है नाइन के थ्री थ्री ओसा ए के एम, इसको रशिया बनाता है। ये एक शॉर्ट रेंज सिस्टम है। इसको माउंट किया गया है सिक्स बाई सिक्स के व्हीकल पर।
इस सिस्टम की स्पीड 3600 किलोमीटर प्रति घंटा मिसाइल ट्रैवल कर सकती है। इसकी मिसाइल का नाम है नाइन के थर्टी थ्री मिसाइल है। ये पंद्रह किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकती है। वही हम बात करते हैं Strela one zero M three. ये एक self propelled anti aircraft gun है। इस सिस्टम में four by three M M के two A seven auto cannon लगी है। ये सिस्टम एक मिनट में 2000 राउंड फायरिंग कर सकता है। ये सिस्टम लो हेलीकॉप्टर और ड्रोन को मारने में काम आता है। अब हम बात करते हैं नंबर टेन यानी कि नाइन के थर्टी एट इग्ला। इसको इंडिया ने रशिया से परचेज किया है। ये इग्ला के अंदर जो मिसाइल लगी होती है, उसकी स्पीड 2445 किलोमीटर प्रति घंटा तक के जा सकती है और ये 0.5 से लेके 5.5 किलोमीटर तक के अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। दोस्तों, हम में से कई लोग जानते हैं कि इंडिया ने अभी रशिया से एस फोर हंड्रेड परचेज़ किया है, यानी कि जो एस फोर हंड्रेड की फाइव यूनिट इंडियन इंडिया ने परचेज़ की है, उसका जो पहला यूनिट इंडिया आ चुका है और इस पर कुछ ट्रायल कर चल रहे हैं और उसको बहुत जल्दी डिप्लॉय किया जाएगा। हम सभी जानते हैं कि दुनिया का अभी तक के जो सबसे खतरनाक एयर डिफेंस सिस्टम है वो एस फोर हंड्रेड है और इसको रशिया के अलावा इंडिया और चाइना भी परचेज़ कर चुका है। अब हम बात ये भी आपको बता रहे हैं कि इंडिया रशिया से एस फाइव हंड्रेड डील को लेके भी कुछ प्लानिंग कर रहा है। अभी इस पर कुछ कंफर्म नहीं हुआ है, जैसे कंफर्म होता है तो मैं आपको इस पर एक वीडियो बना के बताऊंगा। दोस्तों, आज की वीडियो बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Jay hind, jay Bharat.